तो ये देखो प्यारे बच्चों, एक अगर हमारे पास यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और a a transformer operate 220 volt line supply a load up to ampere, मतलब इस पे ऑपरेट हो रहा, मतलब इस पे ऑपरेट हो रहा, मतलब ये इनपुट वोल्टेज है। तो अगर ये ट्रांसफार्मर है तो ये वाली जो सर्किट होती इधर वाली, ये जो है वो इनपुट सर्किट है। तो जो अगर ये इनपुट सर्किट है तो इस इनपुट सर्किट को 220 वोल्ट से हमने, सॉरी 230 वोल्ट से अप्लाई कर दिया और इधर जो मैं ले रहा हूँ वो आउटपुट है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा देता हूँ। तो ये कहता है supply to a load 2 ampere, ठीक है ना। अब तुम देखोगे यहाँ से सप्लाई टू लोड 2 ampere, मतलब 2 ampere जो है लोड, इधर लोड रेजिस्टेंस आर लगा होगा, उसको 2 ampere की करंट दे रही है। दैट इज़ ये जो है इधर आई टू है, आउटपुट है। The ratio of the primary to second, इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एन वन है और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स एन टू है। तो N one upon N two की जो यहाँ वैल्यू है वो बच्चों वन अपान ट्वेंटी फाइव यहाँ दिया हुआ है। अब हमें फाइनली जो कैलकुलेट कराना करंट इन प्राइमरी कॉयल, तो करंट इन प्राइमरी कॉयल देखो हम सबको पता है कि यहाँ से जो नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं वो ई एम एफ वोल्टेज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो वोल्टेज वी वन अपान यहाँ से वी टू और यहाँ से N one upon N two, ठीक है ना। और जो पावर होता है आइडियल ट्रांसफार्मर में वो कांस्टेंट होता है, तो power is equal to I V, तो पावर कांस्टेंट है तो आई और वी इनवर्स रिलेटेड है। तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ से current in primary, current in secondary, ये इक्वेशन अगर याद है तो आप डायरेक्ट लगा दो, नहीं तो मैं आपको अच्छे से समझा दिया हूँ प्यार से कि आपको जल्दी से याद हो जाएगा, कभी याद करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमें निकालना है करंट आई वन की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ से आई वन की वैल्यू डायरेक्ट दिख रही है बच्चों, आई टू और मल्टीप्लाई कर दूँ N one upon N two की वैल्यू से, तो आई टू जो है लोड करंट यहाँ टू ampere है और N one upon N two one upon twenty five है। तो यहाँ से तुम देखोगे, ओ हो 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 ये गलती हो गया, ये देखो यहाँ से आई वन अपान इनवर्स में है ना, तो यहाँ से I two upon I one होगा। एक बार मैं फिर से आपके लिए कर देता हूँ, तो मैं माफ़ी चाहूँगा यहाँ से। तो यहाँ से तुम देखो प्यारे बच्चों, ये है इनवर्स में ना, तो ये टू अपान वन आएगा। तो ये यहाँ से मैं इरेज कर देता हूँ, कभी-कभी गलती हो जाती है इंसानों से। तो अगर तुम यहाँ देखोगे, हाँ अब सॉल्व करो यहाँ से, तो अब इसको सॉल्व करोगे तो आई वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो N one upon N two और मल्टीप्लाइड बाई यहाँ, आ, हाँ आई वन की वैल्यू आ जाएगी मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से टू, ठीक है। तो N one N one N one upon N two हाँ N two upon N one, N यहाँ से निकाल लो, देखो यहाँ से आई वन निकालोगे, एक बार लिख ही लो यार, I one upon I two, यहाँ से N two upon N one, तो जो आई वन की वैल्यू आ जाएगी वो N two upon N one और मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से आई टू, तो N two upon twenty five है और ये टू है, दैट इज़ फिफ्टी ampere जो है, बहुत ज़्यादा ये जो है फिफ्टी एम्पियर इसमें करंट फ्लो हो रही थी। तो अगर तुम देखोगे यहाँ से तो बी एम बी जो है ऑप्शन सही है, फिफ्टी एम्पियर कुछ ज़्यादा ही करंट है।